हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आए होप कि आप लोग सब ठीक होंगे तो आज हम एक साइंस का बनाने वाले हैं इसका नाम है गैस स्मोग डिटेक्टर तो आप यह प्रोजेट अपने घर पर बना सकते हैं फोर सेप्टी परपस या फिर अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो किस तरह बनाना है कुछ डॉट है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं कोशिश करूँ आपके सवाल का जवाब देने के लिए पचली वीडियो स्टार्ट करते हैं इसको बनाने के लिए एक नाइन वोल्ट की बैटरी की जोर्त होगी कुछ जंपर स्वार लगने वा अब एक बज़र की जोरत होगी आप एक एक एलेड ले लेंगे अपन ट्रांजिटर लगेगा बी-सी-फाइफ उर सेवन एक हमें डायोड लगने वाला है आयन फोर्स जिरो जिरो सेवन और हमें 1K का एक रेजिस्टर लगने वाला है एक हमें MQ सेंसर लेना होगा तो चलिए हम सारे इस कंपोनेंट को जो बॉक्स है प्लास्टिक का इसमें इस्टॉल कर देते हैं तो सबसे पहले मैं इसकी मार्किंग कर लेता हूँ तो यह सेंसर को प्लेस करने के लिए हमें एक होल करना होगा इस बॉक्स में जहां से हम यह सेंसर को इंस्टॉल कर सकते हैं देखिए कुछ इस तरह का आपको होल कर लेना है अब LED के लिए भी एक होल कर लेंगे इसके बगल में और इस LED को इसमें लगा देंगे हम अब हमें यह बजर इंस्टॉल करना है प्लेस करना है तो बजर के लिए मार्किंग कर लेते हैं स्कूर के लिए तो चलिए फटा फट सारे कंपोनेंट्स में इसको कनेट कर लेते हैं सोल्डिंग कर लेते हैं जो भी हमारे पास कंपोनेंट है इस वीडियो के आखिर में दे दूँगा तो आप उसे रिफर करके आप इसको कनेक्शन कर सकते हैं सारे कंपोनेंट को अब इसको पावर अप के लिए हम एक नाइन वोल्ट का बैटरी लेंगे इस नाइन वोल्ट के बैटरी को हम होट ग्लूगन से इसके अंदर चिपका देंगे अब यह बॉक्स को हम बंद कर देंगे तो यह रेडी हो गया है आप जैसे देख सकते हैं तो चलिए अभी हम इसका टेस्टिंग कर लेते हैं तो सबसे पहले हम इसका स्मोक टेक्स करता है कि यह स्मोक को डिटेक्ट करता है कि नहीं तो इसके लिए मैंने एक अगरबती जला ली है अभी मैं इसके पास लेके जाता हूं देखते हैं कि ये बज़र बज़ता है कि नहीं एक बड़ और टेस्ट करके देखते हैं तो चलिए अभी सिलेंडर का जो गैस लीख होता है उसे टेस्ट करते हैं कि ये गैस को डिटेक्ट कर पाता है कि नहीं तो इसके लिए मैं कीचन में आ गया हूं मैंने ये गैस और स्मोग डिटेक्टर को यहां पर इंस्टॉल किया है और इसमें बैटरी ना लगाते हुए मैंने इसको एक मुबाइल का जो एडेक्टर होता है उससे कर दिया है तो इसको पावर अप मैंने उससे किया है तो चलिए अभी मैं इसको टेस्ट करके बदाता हूं यह है मेरे पास लाइटर तो अगर मैं इससे लाइटर को ओन किया और मैं इसको फुक मारके तो अभी इसके अंदर से तो देखिए इसने गैस को डिटेट किया और एक्टिवेट हो गया है यह जब तक यह साउंड करेगा जब तक इसके अंदर यह गैस को डिटेट करता रहेगा तो यह बंद हो जाएगा देखिए बंद हो गया वापस आपको दिखाता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे मिलते हैं ऐसे किसे नेक्स वीडियो में